Hello guys, I am Pradeep from WsCube Tech. आज से हम Django का मॉड्यूल स्टार्ट करने जा रहे हैं। देखिए Django किस लिए यूज होता है ये आपको पहले क्लियर होना चाहिए कि Django का यूज जो होता है वो website development के लिए, मतलब web development के लिए यूज करते हैं, वेबसाइट बनाने के लिए यूज करते हैं, वेब एप्लीकेशन को बनाने के लिए हम Django का यूज करते हैं। Django जो है वो Python का एक क्या है, framework है, उसको यूज करके आप वेबसाइट को क्या कर सकते हैं, बना सकते हैं। देखिए framework हर प्रोसेस में होते हैं, जैसे अगर आप बात करें पीएचपी तो पीएचपी में भी framework है, डॉट नेट में भी framework है, जावा में भी framework है, ऐसी Python के अंदर भी framework है जिसके थ्रू आप वेबसाइट बना सकते हैं, वो आपका framework Django है। फ्लास्क करके भी एक framework आता है, उसका भी आप यूज कर सकते हैं। और जो Django पैटर्न फॉलो करता है वो एमवीटी का यूज करता है, मतलब framework है वो एमवीटी पैटर्न पे काम करता है, Model View Templates पे। ये मैं आगे के पार्ट्स में पूरा क्लियर कराऊंगा Model View Templates क्या होता है। आज के पार्ट में हम Django का इंट्रोडक्शन देखेंगे कि Django के इंट्रोडक्शन में आप क्या-क्या करने वाले हैं। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। देखिए देखिए आज हम क्या-क्या करने वाले हैं वो मैं आपके सामने क्या करता हूं, क्लियर करता हूं। सबसे पहले ये होगा कि आपका framework क्या होता है। देखिए सबसे पहले आपको framework समझना है। दूसरा आपका पार्ट्स होगा कि आप Django क्या कहते हैं, मतलब Django किसको कहते हैं, Django क्या होता है वो हम क्लियर करेंगे। देखिए तीसरा हमारा पार्ट होगा कि आप Django को क्यों चूज करेंगे, मतलब लॉजिक ये है कि आप Django करना चाहते हैं तो वो क्यों करना चाहते हैं। और जो हमारा लास्ट लॉजिक ये होगा कि हमारे पास जो Django है उसको कौन-कौन सी कंपनियां यूज करती है, मतलब Django को यूज करके कौन-कौन सी कंपनियों ने वेब एप्लीकेशन या वेबसाइट बना रखी है, ये भी आपके सामने एक फिगर क्लियर होना चाहिए, जिससे आप जब इसके थ्रू वेबसाइट बनाए तो आपके माइंड में लॉजिक होना कि ये कंपनी Django को यूज करती है तो मुझे भी यूज करना चाहिए। तो उस प्रोसेस को भी हम क्या करेंगे, क्लियर करेंगे। तो सबसे पहले हम framework को देखते हैं। देखिए देखिए framework क्या होता है मैं आपको क्लियर करता हूं। framework एक तरह का क्या है, सेट ऑफ पैटर्न आइडिया है। मतलब आइडिया का मतलब क्या है कि एक ऐसा पैटर्न बनाया गया है, एक ऐसा स्ट्रक्चर बनाया गया है कि आपको क्या करना है, उस स्ट्रक्चर को फॉलो करके अपने वेब एप्लीकेशन को बनाना है। अगर आप रियल लाइफ एग्जांपल समझते हैं, देखिए framework और नॉन framework दोनों तरह से वेबसाइट बन सकती है। नॉन framework का मतलब अगर आप framework नहीं भी यूज करेंगे तो आप वेबसाइट को बना सकते हैं, मतलब एक तरह से कोर कॉन्सेप्ट हो गया। framework का मतलब ये हो गया कि कोई पैटर्न फॉलो करना जिसके अंदर आ, पूरा प्रोसेस बनाया गया है कि यहाँ पे कर्ड ऑपरेशंस होगा, यहाँ पे आपके टेम्पलेट्स रखे जाएंगे, यहाँ पे आपका कंट्रोलर होगा, यहाँ पे आपका व्यू होगा। मतलब पूरे स्ट्रक्चर को एक फॉर्मेट वे में बनाया गया है, उस वे को यूज करते हुए आप वेबसाइट को क्या कर रहे हैं, डेवलप कर रहे हैं, वो आपका framework है। मतलब framework एक ऐसा प्रोसेस नहीं होगा कि आप कहीं भी कोड करना स्टार्ट कर दें, एक स्टैंडर्ड फॉर्मेट में बना हुआ कोड होगा जिसको आप यूज करेंगे। मतलब देखिए बनी बनाई चीजें हैं, उसको यूज करके आप वेबसाइट को क्या करेंगे, बनाएंगे। तो देखिए यहाँ पे लिखा हुआ अभी है framework क्या करता है, सेट ऑफ रूल्स। यहाँ पे देखिए लिखा है सेट ऑफ रूल्स, आइडिया और बिलीफ्स, इन पे काम करता है। मतलब ये एक, मतलब इन तीनों का एक ढांचा मान लीजिए, तीनों का ढांचा बना रखा है, आप इसको यूज करिए और यूज करके वेबसाइट को बनाना स्टार्ट करिए। अब देखिए रियल लाइफ एग्जाम्पल देखते हैं। देखिए जस्ट एग्जाम्पल के लिए मान लो framework को अगर आप रियल लाइफ से कनेक्ट करेंगे तो कैसे कनेक्ट करेंगे।
जैसे आपको मान लीजिए कॉफी पीनी है, तो कॉफी पीने का लॉजिक क्या है कि आप कॉफी बनवाएंगे। देखिए कॉफी बनवाने के दो मेथड्स हैं। आप क्या कर सकते हैं, दूध, शक्कर, चीनी ये सारा मिला के और कॉफी को मिला के आप पूरा प्रोसेस क्या कर सकते हैं, तैयार कर सकते हैं। तो वो हो गया मतलब एक तरह से मैनुअली हमने क्या किया, कॉफी को बनाया। दूसरा क्या है, कॉफी मशीन, वो एक framework है, उसको मतलब एक ढांचे में बनाया गया है कि केवल आपको कॉफी पाउडर डालना है, वो आपको कॉफी बना के क्या करेगा, दे देगा। तो देखिए वो लॉजिक ये हुआ कि वहां पे सब कुछ बनाया गया है, मतलब पहले इसे बना के रखा गया है, बस आपको क्या करना है, उसके अंदर वो पाउडर डालना है और आपको कॉफी मिल जाएगी। तो दोनों लॉजिक में समझिए, यहाँ पे क्या है, आपका टाइम ज्यादा जा रहा था, आपको दूध चाहिए, चीनी चाहिए, शक्कर चाहिए, आप इसको कस्टम बना रहे थे। वहां पे मशीन का क्या लॉजिक है, वो एक framework है। framework पे क्या है, जैसे ही आपने पाउडर डाला उसने आपको कॉफी बना के क्या कर दिया, दे दिया। तो वो एक पैटर्न पे चलता है, वो पैटर्न फिक्स है कि आप उसके अंदर पाउडर डालेंगे वो आपको क्या करेगा, कॉफी दे देगा। तो वो एक तरह से रियलिस्टिक एग्जाम्पल है framework का। अब देखिए एक और एग्जाम्पल देखते हैं। अगर आप framework को ऐसे समझते हैं तो मैं आपको एक क्लियर करता हूं। जैसे मान लीजिए आप एक स्टूडेंट हैं, आप क्या कर रहे हैं, किसी हॉस्टल में रह रहे हैं और आप क्लास में जाते हैं। तो देखिए बहुत सिंपल है, अगर आप हॉस्टल में रहते हैं, जैसे आप हॉस्टल में गए, जब आप हॉस्टल में रहते हैं तो मैं एक चीज क्लियर करता हूं, वहां पे कोई आप रूल फॉलो नहीं करते। आप कहीं भी टी शर्ट रख सकते हैं, कहीं भी बुक्स को रख सकते हैं, यहाँ पे कोई रूल नहीं है, मैं कहीं भी रख सकता हूं। मगर जब आप कभी स्कूल या कॉलेज में पढ़ने जाते हैं तो वहां पे सेट ऑफ रूल्स बना रखे हैं। रूल्स क्या बना रखा है कि आपको बैग यहाँ पे रखना है, आपको बैठना है यहाँ पे, तो वो एक रूल पे चलता है। ऐसा नहीं है कि आप कहीं भी जाएं और कहीं भी बैग रख दें। तो वो एक सेट ऑफ रूल्स पे चलता है और वो रूल चलता हुआ रहेगा। तो वो आपका क्या है, framework है। और जो हम हॉस्टल में रहते हैं वो एक तरह से मान लीजिए लाइब्रेरी हो गई। मगर ऐसे बोलूं कि मैं कहीं भी रख सकता हूं, कहीं भी यूज कर सकता हूं और कहीं भी बैठ सकता हूं, वो एक क्या हो गई, लाइब्रेरी हो गई। तो आप दोनों में समझिए कि जो Django यूज करता है वो framework को यूज करता है। मतलब एक स्ट्रक्चर और एक पैटर्न बना हुआ है, पैटर्न को यूज करते हुए आप वेबसाइट को क्या करेंगे, डेवलप करेंगे। ये आपका क्या होता है, framework होता है। आप framework हर लैंग्वेज में होता है। मैंने क्लियर किया कि आप framework पीएचपी में यूज कर सकते हैं, लारावेल, कोऑर्डिनेटर, जेंट, ये बहुत सारे framework हैं। ऐसे आप डॉट नेट में यूज कर सकते हैं, ब्लेजर करके है, बहुत सारे framework उसमें भी हैं, जावा में भी है, मैं आपको क्लियर कर रहा हूं। ऐसी आपका Python के अंदर भी Django नाम का framework होता है, जिसके जिसको यूज करके आप वेबसाइट को क्या करते हैं, बनाते हैं। अब देखिए, अब नेक्स्ट है हमारा Django. देखो Django क्या है, मैं आपको क्लियर करता हूं। यहाँ पे लिखा है, देखो Django बेसिकली क्या है, high level Python web application framework. मतलब Django को जो बनाया गया वो वेब एप्लीकेशन को बनाने के लिए ही बनाया गया है, मतलब वेबसाइट को बनाने के लिए ही आप इसको क्या करेंगे, यूज करेंगे। अब देखिए ये rapid rapid development of web application, मतलब इसके थ्रू आप वेब एप्लीकेशन क्या कर सकते हैं, बना सकते हैं। और देखिए ज्यादातर जो बड़ी एप्लीकेशन होती है उसके लिए आप इसको यूज कर सकेंगे, छोटी एप्लीकेशन के लिए आप पीएचपी का भी यूज कर सकते हैं। नॉर्मल अगर framework नहीं भी यूज करते हैं तब भी आपका बन जाएगा। मगर बड़ा जो स्ट्रक्चर है, जैसे कोई एप्लीकेशन बनानी है उसके अंदर क्या है, पूरा रूल्स फॉलो करके क्या करना है, उसको डेवलप करना है, तो आप क्या करिए, Django एप्लीकेशन, Django को यूज करिए, Django framework को यूज करिए। अब देखिए यहाँ पे लिखा है Django आपका क्या ओपन सोर्स framework है जो Python के थ्रू इंस्टॉल हो जाएगा। Python के थ्रू इंस्टॉल होने का मतलब है आप उसको पिप इंस्टॉल Django करेंगे। पिप एक डिपेंडेंसी मैनेजर होता है जिसके थ्रू आप Django को क्या कर सकते हैं, इंस्टॉल कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे तीसरी लाइन में लिखा है कि ये Model View Template पे काम करता है। यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है जो Django काम करेगा वो किस पे काम करेगा, Model View Template पे। ज्यादातर जो फ्रेमवर्क्स होते हैं वो मॉडल व्यू कंट्रोलर पे काम करते हैं, मगर यहाँ पे मॉडल व्यू टेम्पलेट्स बनाया गया है। इस पैटर्न पे क्या होगा, Django काम करेगा। क्योंकि देखिए framework यूज करने का मैटर यही है कि बहुत सारी चीजें अपने को बनी बनाई एक स्ट्रक्चर फॉर्मेट में मिल जाए, बस आप उस स्ट्रक्चर के पैटर्न को फॉलो करके वेबसाइट को बनाना स्टार्ट करें। और देखिए चौथी लाइन में ये लिखा हुआ है कि Python मोस्ट पॉपुलर framework है Django। मतलब देखिए Python के अंदर आ, सबसे ज्यादा पॉपुलर जो framework है वो आपका क्या है, Django है। तो Django क्लियर लॉजिक है कि Django एक वेबसाइट एप्लीकेशन बनाने के काम आएगा, वेब एप्लीकेशन बनाने के काम आएगा, वेबसाइट को डेवलप करने के काम आएगा। इस प्रोसेस के लिए आप Django को क्या कर सकते हैं, यूज कर सकते हैं। अब देखिए अब लॉजिक है कि हमें Django को क्यों यूज करना चाहिए, क्योंकि हमें मान लीजिए मैं तो वेबसाइट पीएचपी में भी बना सकता हूं, मैं वेबसाइट जावा में भी, डॉट नेट में भी, मैं इनमें बना सकता हूं, मगर Django में क्यों बनाऊंगा? तो Django में बनाने के लिए आपको Django क्यों सीखना चाहिए ये मैं आपको क्या करता हूं अभी क्लियर करता हूं। देखिए देखिए पहली चीज तो मैं आपको क्लियर कर देता हूं, Django जो framework है वो फास्ट और सिंपल है। देखिए फास्ट और सिंपल का मतलब क्या है मैं आपको बताता हूं। फास्ट सिंपल का मतलब है कि आपकी जो वेबसाइट होगी वो फास्ट चलेगी, और सिंपल का मतलब इसका कोड ज्यादा आपको प्रॉब्लम नहीं करने वाला, इसका कोड आपको सिंपल तरीके से समझ में आ सकता है, तो आप Django कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। देखिए और यहाँ पे लिखा है इट्स सिक्योर, मतलब ये framework है तो framework क्या होता है, सिक्योरिटी के मामले से बनाया गया होता है। इसके अंदर मैं आपको एक चीज क्लियर करता हूं, सिक्योर का मतलब ये हुआ कि यहाँ पे ऑथेंटिकेशन किया जाएगा, लॉगिन सिस्टम किया जाएगा, पेमेंट गेटवे किया जाएगा, तो वो एक पूरे सिक्योरिटी को मैनेज करके बनाया गया है। ये framework के पैटर्न पे काम ही करता है और framework मोस्टली सिक्योरिटी के प्रोसेस से ही बनाए जाते हैं और आप उसको क्या कर सकते हैं, यूज कर सकते हैं। देखिए इस तीसरी लाइन में मतलब क्या है, देखिए आप किसी भी टाइप के वेब एप्लीकेशन को क्या कर सकते हैं, बना सकते हैं, वेबसाइट प्रोजेक्ट आप इसके अंदर क्या कर सकते हैं, डेवलप कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे चौथी लाइन ये है कि ये बहुत ज्यादा एस्टेब्लिश है। वेल एस्टेब्लिश का मतलब एमवीटी पैटर्न पे काम करता है। एमवीटी पैटर्न का मतलब Model View Template के पैटर्न पे काम करता है। अगर ये Model View Template के पैटर्न पे काम करता है तो बहुत ज्यादा मतलब वेल फॉर्मेट वे में बनाया गया है। मतलब टेम्पलेट्स को अलग रखा जाएगा, एचटीएमएल पेज को अलग रखा जाएगा, आपके जो व्यूज की फाइल होंगी वो अलग होगी, यूआरएल के पैटर्न को अलग बनाया जाएगा। तो एक सिस्टमेटिक तरीके से इसको क्या किया गया है, डेवलप किया गया है। अब देखिए यहाँ पे लिखा है ये एमवीटी, एमवीटी मैंने बताया था कि Model View Template के प्रोसेस पे क्या करता है, ये काम करता है। अब देखिए बिल्ट इन ऑथेंटिकेशन और ऑथराइजेशन, दो चीज इसके अंदर आपको और मिलेगी, मतलब ऑथेंटिकेशन और ऑथराइजेशन बना हुआ इसके अंदर पैकेज है, आप उसको यूज करके यहाँ पे यूजर लॉगिन का सिस्टम क्या कर सकते हैं, अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे आपको ज्यादा लॉजिक नहीं लगाना पड़ेगा, इसके अंदर पैकेज ऑलरेडी इनबिल्ट है, बस उसको यूज करना है और वेबसाइट पे लॉगिन सिस्टम को क्या कर देना है, अप्लाई कर देना है। अब देखिए लास्ट लाइन में इसके अंदर पैकेजिंग सिस्टम अवेलेबल है। अब देखिए पैकेजिंग सिस्टम का मतलब बहुत सारे पैकेज आप इसको इसके अंदर क्या कर सकते हैं, अलग से इंस्टॉल कर सकते हैं। अगर आपको कोई अलग से लॉजिक इंप्लीमेंट करना है तो वो भी लॉजिक इसके अंदर आप क्या कर सकते हैं, इंप्लीमेंट कर सकते हैं।
तो पहले framework क्लियर होना चाहिए, framework आपको क्लियर होता है तो Django क्लियर, देन आप इसको क्या कर सकते हैं, चूज करते कर सकते हैं। ये आपके सामने प्रोसेस क्या हो रहा है, क्लियर हो रहा है। अब देखिए कौन कौन सी कंपनियां इसको यूज करती हैं, क्योंकि आपने अगर वेबसाइट सुना होगा तो ज्यादातर हम क्या करते हैं, वेबसाइट वर्ड बोलते ही हमारे माइंड में आता है कि पीएचपी में तो बन जाएगी, आजकल तो वर्डप्रेस में भी बन जाएगी। तो यही आपके माइंड में क्या चलता है, लॉजिक चलता है। मगर इसको यूज करके कौन कौन सी कंपनियों ने वेबसाइट को डेवलप किया है वो मैं आपके सामने क्या करता हूं, क्लियर करता हूं। देखिए देखिए यहाँ पे कुछ कंपनी की लिस्ट रख रखी है, बहुत सारी कंपनियां, मैंने सारी कंपनियों की लिस्ट नहीं रखी है, मैं आपको क्लियर कर देता हूं। यहाँ पे जो जो कंपनियां इसको यूज करती हैं, देखिए यूट्यूब यूज करता है, डिस्कस यूज करता है, इंस्टाग्राम, स्पॉटिफाई आपका, the Washington Post, Bit Bucket use करता है, ड्रॉप बॉक्स और मोजिला। ये सारे क्या करते हैं, Python को यूज करते हैं, Python के वेब framework को यूज करते हैं। कौन सा framework है अपना, Django, उसको यूज करके कुछ ना कुछ इसके अंदर डेवलप करते हैं। जो इंस्टाग्राम है वो तो पूरा का पूरा Django framework के थ्रू ही बनाया गया है। देखिए कोई वीडियो के बफरिंग को अच्छा करने के लिए यूज करता है, कोई डेटा को मैनेज करने के लिए यूज करता है, कोई सिक्योरिटी को मैनेज करने के लिए यूज करता है, मतलब सारे प्रोसेस को मिला के आप Django को क्या कर सकते हैं, यूज कर सकते हैं। तो ये बहुत सारी कंपनियां हैं जो Django framework को क्या करती हैं, यूज करती हैं। तो अभी के पार्ट में मैंने ये क्लियर कराया कि आपका framework क्या होता है, और फिर मैंने ये क्लियर कराया कि आप Django क्यों करना चाहते हैं, कौन कौन सी कंपनियां Django को यूज करती हैं, Django क्या होता है, ये सारी चीजें मैंने आपके सामने क्या की हैं, क्लियर की है, और ये सारी चीजें क्लियर हो गई होंगी। Thank you so much guys.